दोस्तों, आज मैं आपको पांच ऐसे प्राचीन दानव के बारे में बताने वाला हूँ, जिनके बारे में जानकर आपको विश्वास नहीं होगा कि हमारे पूर्वजों को इन राक्षसों का सामना करना पड़ा। आज भी जब इनकी बात की जाती है तो लोगों की रूह कांप जाती है। कुरुपीरा ब्राजील की प्राचीन कहानियों में ये एक बोना पिशाच है, जिनके बालों की जगह पर लाल रंग की आग जलती रहती है। वहीं इसके पैर पीछे की ओर घूमे रहते हैं, जिसके पैरों के निशान को देखकर जंगल के शिकारी कंफ्यूज हो जाते थे। माना जाता है कि ये पिशाच जंगल की सुरक्षा करता था और उन लोगों को सजा देता था जो जंगल को नुकसान पहुंचाते थे। ये किसी का भी पीछा करने या फिर कहीं पर भी जाने के लिए जंगली पिग की सवारी करता था। हिटोडामा ये छोटी और नीले रंग की बॉल है जो इंसानों के नजदीक जाकर उन्हें डराना पसंद करती है। कहा जाता है कि ये नीली रोशनी उन लोगों की आत्माएं हैं जिन्हें मरने के बाद शांति नहीं मिलती। इनके बारे में आप जापानीज की कई प्राचीन कहानियों में सुन सकते हो। हालांकि ये भी माना जाता है कि ये किसी इंसान को नुकसान नहीं पहुंचाती, सिर्फ उन्हें डराती है। कुछ लोग तो इन आत्माओं को गुड लक के रूप में भी देखते हैं। कोर्पोसेको अगर इस दानव की बात की जाए तो देखने में ऐसा लगता है मानो जैसे पूरा शरीर सड़ गया हो, क्योंकि ये वो इंसान हुआ करते थे जिन्हें अपने मालिक की मौत के बाद बिना उनकी मर्जी के जिंदा दफना दिया जाता था, जो अपना बदला लेने के लिए अपनी कब्र से बाहर आ जाया करते थे। ऐसा तभी होता था जब आसमान में पूरा चांद उगाया हो। ज्यादातर ये पेड़ पे चढ़कर अपने शिकार का वेट करते थे और जैसे ही कोई पास से गुजरता ये उस पर कूदकर हमला कर देते थे। साकी पेरेर अगर इस दानव की बात की जाए तो इसकी स्किन ब्लैक कलर की होती थी और हमेशा वो जादुई लाल रंग की टोपी पहना रहता था, जो उसे गायब होने या फिर प्रकट होने में मदद करता था। जो दिखने में तो इंसान जैसा था पर उसके सिर्फ एक ही पैर था, जो अपने आने और जाने के लिए डस्ट डेविल का उपयोग करता था, जिन्हें आप छोटे बवंडर के रूप में भी जानते होंगे। ज्यादातर लोग ये भी मानते हैं कि अगर आपके आसपास की चीजें बार बार अचानक से टूटने लगे तो उसका कारण साची को ही माना जाता है। कित्सुन ये मैजिकल लोमड़ी अमर थी जो जादुई शक्तियां काम में लेती थी, जिसके हर सौ साल में एक पूंछ उगाती थी जब तक कि उसके नौ पूंछ ना उगाए, जो इंसानों के शरीर को कंट्रोल करने के साथ साथ मुंह से आग और हवा में भी उड़ सकती थी। या फिर आप ये भी मान सकते हो इस जापानीज मिथिकल क्रिएचर के पास अनलिमिटेड सुपर पावर्स थी। दोस्तों, क्या मुझे इस वीडियो के लिए आपका सिर्फ एक लाइक मिलेगा, जिसे देने में आपको सिर्फ एक सेकंड लगेगा। और वीडियो के नीचे एक लाल बटन है, उस पर क्लिक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। प्लीज सब्सक्राइब करना मत भूलना।